नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु लगभग थर्टी नाइन इयर्स होने आई, यानी दो चार महीने कम है। अब इस पाम को देखें तो ये कंप्लीट स्क्वेरिश पाम है। तो इस तरह का स्क्वेरिश पाम व्यक्ति मेहनती होता है। और दूसरा यहाँ पर देखें तो ये पार्ट थोड़ा सा चौड़ा है और यहाँ पर चौड़ाई कम है। तो जनरली देखा गया है ये दो तरह के काम करते हैं, या तो जीवन में जॉब करेंगे, कहीं ना कहीं सर्विस करते हैं, या कोई भी कार्य करेंगे अगर खुद का भी, तो व्यक्ति पार्टनरशिप करता है, कहीं ना कहीं अपने विचारों को किसी के सामने रखेगा और उसके साथ जॉइंट हो जाता है। इस तरह का देखा गया जनरली। और अंगूठा काफ़ी अच्छा है तो स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी होगी। फर्स्ट फैलेंज काफ़ी बड़ा है और नुकीला भी है, तो अपने ध्येय के प्रति अच्छे खासे एनर्जी लगाने वाले होंगे। और सेकंड फैलेंज थोड़ा सा छोटा रह रहा है, तो व्यक्ति लॉजिक के साथ समझाने में कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी रहती होगी। बाकी अंगूठा काफ़ी सशक्त है, स्ट्रांग व्यक्तित्व होगा। और यहाँ पर मोटापा भी है, तो व्यक्ति अपने हितों की रक्षा करने वाला भी होता है। इनकी जुपी और पाम के मुकाबले उंगलियां छोटी है, तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। ये लोग बहुत स्पीड में निर्णय लेते और उसके कारण ये ज़्यादा सफल होते और इनके हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या भी ज़्यादा रहती है। और इनके फैलेंज थोड़े से बड़े हैं एवरेज से, तो फास्ट निर्णय लेकर भी एनालिटिक पर्सनालिटी होगी इनकी। सूर्य की उंगली अच्छी खासी बड़ी है तो हिम्मती स्वभाव की ओर इशारा कर रही है। और ये उंगली को देखे तो फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट प्लस अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति काफ़ी एक्सपर्ट होता है। अब यहाँ पर देखिए इनके बुध पर्वत को, बुध पर्वत भी अपने आप में उभार है और उसके साथ साथ यहाँ पर खड़ी लाइनें भी है, तो ये इनके बिजनेस एक्यूमेंट को बढ़ाती है। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। और यहाँ पर देखें तो बुध पर्वत उभार है तो व्यक्ति सुंदर भी होता है और साथ में यहाँ पर उभार ज़्यादा है, तो व्यक्ति के मन में एक कहीं ना कहीं नाम कमाने की भी चेष्टा रहती है, यानी उसकी इच्छा रहती है। पैसा तो ठीक है, पैसे के साथ साथ मुझे नाम भी मिलना चाहिए, उस तरफ भी उसका झुकाव रहता है। और वाणी अच्छी होती है जिसका बुध पर्वत अच्छा होता है, और बिजनेस के सारे गुण उनमें रहते। एक ऐसी साइन है जो इनको बहुत बड़े लेवल पर लेकर जाएगी। ये इस तरह का स्क्वायर, मैंने इनको पूछने की कोशिश की, पर ये सही रूप से मेरी बात समझ नहीं पाए, पर हो सकता है वीडियो देखने के बाद ये बात को समझे। ये जो स्क्वायर है, ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा धन कमाने में सहायता देता है। ये मल्टीपल प्रॉपर्टी का स्क्वायर नहीं है, ये सूर्य पर्वत पर स्क्वायर है। ऐसे लोग बहुत बड़े मल्टी सिटी सप्लायर होते हैं, यानी बहुत फैला हुआ कामकाज होता है इनका। ये जो काम भी करते होंगे अभी फिलहाल, वो भी हो ना हो फैला हुआ कामकाज होगा, यानी मल्टी सिटी का कामकाज होगा। ये अभी विदेश में रह रहे, पर ये स्क्वायर इनको बहुत बड़ा आदमी बनाएगा। मैंने इतने बड़े स्क्वायर में किसी को छोटे व्यक्ति के हाथ में नहीं देखा है। व्यक्ति का बहुत फैला हुआ कामकाज होता है और बहुत ज़्यादा पैसे कमाता है। इतना बड़ी ताकत है इस स्क्वायर में। और यहाँ पर एक बढ़िया सा स्क्वायर भी बन रहा है, तो मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी इनके हाथ में है। और देखे तो इनकी जो सूर्य रेखा है बहुत हल्की सी है, पर सूर्य रेखा है तो थोड़ा सा जीवन, शुरुआती जो जीवन रहता है वो थोड़ा सा संघर्ष वाला रहता है, पर जैसे जैसे जीवन आगे बढ़ता है वैसे कंफर्टेबल लाइफ होती है। और ये लाइफ इनको कंफर्टेबल मिलेगी उम्र लगभग छियालीस के बाद। पर ऐसी लाइन वालों को यश बहुत मिलता है। छोटा सा काम करेंगे पर इनका नाम ज़्यादा होता है। ये यश प्राप्ति की रेखा है। अब चलते इनके शनि पर्वत पर। शनि पर्वत पर देखें तो एकदम फ्लैट शनि पर्वत है, तो ये लोग फुर्तीले रहते हैं, इनको ज़्यादा आलस नहीं रहता इनके शरीर में। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट रहता है। तो इस तरह का पर्वत काफ़ी बेनिफिट देता है। और एक लाइन इस तरह से जा रही है, ये दो तीन तीन चार चीज़ों की ओर इशारा करती है। या तो सरकारी लाभ की ओर इशारा करती है, या पॉलिटिकल लाभ की ओर इशारा करती है, या व्यक्ति को ससुराल पैसे वाला मिलता है, या व्यक्ति उस कंपनी में जहां काम करते वहां पर उच्च स्तर पर पहुंचता है, ये उस तरफ भी इशारा करती है। तो ये इसमें से कोई ना कोई एक लाभ इनको जीवन में, जब आपकी फेट लाइन गुरु पर्वत की ओर जाती है तो इस तरह का लाभ मिलता है। और बाकी की भी फेट लाइनें इनकी है ऑलरेडी, और वो लगभग सूर्य पर्वत की ओर देख रही है, तो विदेश से धन प्राप्ति के योग इनके जीवन में बने हुए हैं। अब इनका जो जुपिटर माउंट है वो चाहिए वैसा नहीं है, वो काफ़ी दबा कुचला है।
तो ऐसे लोगों को पारिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है या व्यक्ति को परिवार से दूर रहना पड़ता है। दो में से कोई एक न एक कारण व्यक्ति को होता है। इस तरह का गुरु पर्वत व्यक्ति को शांति नहीं देता, पारिवारिक शांति नहीं मिलती। बहुत बार तो पति पत्नी के बीच में भी मतभेद क्रिएट होते इस तरह के गुरु पर्वत के कारण। दूसरी चीज देखें तो इनका शुक्र पर्वत काफ़ी बड़ा है और एक गेंद की तरह है और उसके सामने गुरु पर्वत काफ़ी छोटा है। मैं इनको उपाय दूंगा, ये बैलेंस करेंगे तो इनका आधे से ऊपर का प्रश्न सॉल्व हो जाएगा। दूसरा, धन की मात्रा में भी काफ़ी तेजी आएगी जब इस तरह का शुक्र पर्वत और गुरु पर्वत बैलेंस किया जाता है तो। और ये उपाय मैंने बहुत लोगों पर किया है और लगभग सभी लोगों पर इसका फायदा हुआ है। और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइनें चल रही है, ये इनको मल्टीपल इनकम की ओर इशारा करती है। कभी ना कभी मल्टीपल इनकमें इनके जीवन में आती रहेगी। और यहाँ पर देखें तो नॉन स्टॉप सीधी रेखाएं भी चल रही है, तो ये भी कंटिन्यू प्रोग्रेस की ओर इशारा करती है। अब इनके अंदरूनी मंगल को देखें, अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है। अगर ये दबता होगा तो शरीर में एनर्जी मध्यम होगी, और अगर ये बहुत ज़्यादा यानी बहुत ज़्यादा नरम नहीं होगा और थोड़ा सा कड़क होगा तो ये शरीर की एनर्जी बहुत अच्छी होती है इनकी। तो अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है। हाँ, थोड़ी सी लाइन है वो चिंतित स्वभाव की ओर इशारा करती है, पर इतनी लाइनें चल जाती है। अब चलते इनके भारी मंगल की ओर। भारी मंगल तो देखने लायक है, काफ़ी अच्छा उभार है। इस तरह का उभार व्यक्ति को संकट के समय खुद के लेवल पर संकट का सामना करने की हिम्मत देता है। दूसरी चीज, व्यक्ति जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, तो ये भी जीवन में इनडायरेक्ट बेनिफिट दिलाता है। जब आप किसी से कंफर्टेबल मिलोगे तो आप पर ट्रस्ट बैठता है, ट्रस्ट बैठता है तो आपको हर रूप से उसकी बेनिफिट मिलती है पैसे के रूप में। दूसरी चीज, जिसका भी मंगल दोनों अच्छे हो उसको जमीन जायदाद में हमेशा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ऐसे लोग कहीं जंगल में भी अगर ज़मीन ले लेते तो 15-20 साल के बाद पता चलता है वहाँ पे कोई फैक्ट्री आ गई और उस ज़मीन के अच्छे खासे भाव मिलते। तो ये मंगल जिसका भी अच्छा होता है उसको ज़मीन जायदाद में कहीं थोड़े से भी पैसे जमा हुए तो व्यक्ति को वहाँ पर ज़मीनों में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ये मेरी सलाह है। अब चलते इनके चंद्र पर्वत पर। चंद्र पर्वत पर एक छोटा सा क्रॉस दिख रहा है। ये क्रॉस व्यक्ति को एक नेगेटिव भाव देता है। ये बहुत लोगों के हाथ में होता है और इसका उपाय है, मैं दूंगा। ये बहुत बड़ा नहीं है, पर कहीं ना कहीं व्यक्ति को एक नेगेटिव ऐसी सोच आती है कि मैं आगे जीवन में एकदम नीचे तो नहीं गिर जाऊंगा, मेरा पतन तो नहीं होगा, उस तरह का डर हमेशा बना रहता है, नेगेटिव भावना रहती है, और जो कि वैसा चीज होता नहीं उसके जीवन में, उस तरह की वस्तुएं होती नहीं, पर ये उस तरह का भाव देता है। और यहाँ पर देखें तो इनका चंद्र पर्वत देखने लायक है, बहुत ह्यूज लेवल का चंद्र पर्वत है और ऐसे लोगों का विदेश से संबंध आता जरूर है किसी न किसी रूप से। अगर व्यक्ति का चंद्र पर्वत अच्छा है, आप अगर विदेश नहीं जाओगे तो आपके संतान विदेश जाएंगे, किसी न किसी रूप से आपका संबंध विदेश से आएगा जरूर। और बहुत अच्छी सोच देता है, रिफाइंड सोच होती है, निर्णय शक्ति इनकी काफ़ी पावरफुल होती है और पानी और दूध से बनी चीज़ें इनको बहुत पसंद होती है। और यहाँ पर देखें तो मनी ट्रायंगल भी अच्छा खासा बना हुआ है इनके हाथ में और बुध रेखा भी काफ़ी बढ़िया है। तो ये अच्छी खासी पोस्ट पर अपने जीवन में पहुंचेंगे, ये तो गारंटी। बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल है, तो धन के मामले में तो ये काफ़ी संपन्न होंगे, काफ़ी संपन्न। और यहाँ पर देखें तो जीवन रेखा से भी बहुत सी शाखाएं चंद्र पर्वत की ओर जा रही है, तो ये भी उस तरफ इशारा करती है। अब शुक्र पर्वत पर चलते, उसके पहले एक मंगल रेखा। मुझसे बहुत लोग कहते हैं कि मंगल रेखा के बारे में आप कभी वीडियो में बताते नहीं, तो मैंने हमेशा पाया है मंगल रेखा ज़्यादा जीवन में उसका महत्व नहीं रहता। हाँ, महत्व कहाँ होता है, जैसे ये मंगल रेखा चली, जिसकी मंगल रेखा ज़्यादा रहती है उसको एक चीज रहती है बड़ी, अगर मंगल रेखा है उसको बार बार एहसास कराती है कि मैंने तुझे बचाया। जैसे अभी भारतीय रोड की बात करूं तो आपको कोई ना कोई स्कूटर या मोटरसाइकिल आकर आपको इस तरह से रुकेगा आपके सामने, ऐसा लगेगा कि अभी ये मुझे इंजर्ड कर देता, मुझे मार देता। या आप कार में बैठे हो तो आपको इस तरह से बचोगे कि अभी तो मेरी मौत हो जाती और आप बाल बाल बचे। इस तरह का एहसास ये मंगल रेखा बार बार कराती है। ये एक उसको बेनिफिट कहो या नुकसान कहो, ये एक मंगल रेखा का ये सबसे बड़ा रोल रहता है। दूसरा सबसे बड़ा फायदा होता है, ये रेखाएं चल रही है तो जो रेखा यहां से निकलकर काटती है उसकी डेंसिटी कम हो जाती है। ये अगर 100% की स्पीड में चल रही है तो ये जब काटती है तो 20% पर आकर रुकती है।
उसकी जो इफ़ेक्ट होती है वो ट्वेंटी परसेंट ही रह जाती है। तो ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट मंगल रेखा का मिलता है मेरे मानने में। उसके सिवा जीवन में मंगल रेखा का बहुत बड़ा बेनिफिट मैंने किसी के पाम पर नहीं देखा। मैंने दस हज़ार रुपया, बारह हज़ार रुपये कमाने वाले के हाथ में भी स्ट्रांग मंगल रेखा देखी है और ऐसा भी नहीं जिनकी उम्र बावन बावन साल हो चुकी रहती है, स्ट्रांग मंगल रेखा होकर भी वो बारह हज़ार ही कमा रहा होता है। तो पैसे के मामले में मंगल रेखा आपको कोई नई ज़मीन जायदाद के मामले में ज़्यादा हेल्प होते देखी है। इसके लिए मैं मंगल रेखा के बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करता। अब इनकी ज़्यादा बड़ी दिखी, इसके लिए मैंने ये विषय लिया। अब चलते शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत काफ़ी बेटर है, तो लग्जरियस लाइफ रहती है, पैसा कमाने में व्यक्ति एक्सपर्ट रहता है, गर्मी सहन नहीं होती, बहुत लोगों को पसीना भी खूब आता है और इनके पर्सनल एक्सपेंस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, कमाते भी ज़्यादा है और खर्च भी ज़्यादा करते। और यहाँ पर थोड़ी सी एक कमी है, थोड़ी सी बारीक लाइनें बहुत ज़्यादा है। ये व्यक्ति के जीवन में डिस्टर्बेंस लाती है, जो व्यक्ति आगे बढ़ने की सोचता है वहाँ पर ये रुकावटें लाती है। ऐसे लगेगा जैसे किसी ने पैर पकड़ के रखा है, आगे बढ़ने नहीं देता। ये फीलिंग इनको आती होगी और ये बेस्ट इलाज है, मैं इनको उपाय दे दूंगा, बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है और ये रेखाओं से ये मुक्ति भी मिलेगी इनको, बारीक रेखाओं से। अब चलते हैं इनके हृदय रेखा पर। हृदय रेखा को देखें तो कंप्लीट गुरु पर्वत से टच होकर इस तरह से सीधी चलकर यहाँ पर फ्लड लाइनों का भी निर्माण हुआ है। तो जब फ्लड लाइनें रहती है तो व्यक्ति में एक अच्छी खासियत रहती है, कितना भी दुखी हो अंदर से, थोड़ी देर दुखी होगा, उसके बाद कोई ना कोई खुशी के पल ढूंढता। दूसरा, जब आपकी रेखा गुरु पर्वत से टच होती है तो आप आदर्शवादी बहुत होते हो। आदर्श जो बना लिए रहते बचपन से, उसी आदर्शों पर चलने की कोशिश करते हो। बहुत बार आपको फायदा देती है और बहुत बार नुकसान देती है। दूसरा एक माइनस पॉइंट होता है या प्लस पॉइंट होता है, वो ये होता है कि आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हो। तो एक्सपेक्टेशन लेवल जब आपका हाई होता है तो परिवार में तो टेंस क्रिएट होता है और आपको मायूसी मिलती है बार बार। चाहे आप काम कर रहे हो वहाँ पर भी आपको मायूसी मिलती है, क्योंकि सामने वाले के पास इतनी बड़ी हृदय रेखा नहीं है, तो वो आपके एक्सपेक्टेशन को पूरा नहीं कर पाता और आप मायूस होते हो। पर ये हो गया पर्सनल लेवल पर। पर यही जहाँ काम करते हो वहाँ ये कैसे बेनिफिट देती है, आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हो तो आप आपके हाथ के नीचे के लोगों से ज़्यादा वर्क ले पाते हो और ज़्यादा वर्क ले पाते हो तो ज़्यादा अर्निंग करते हो। तो दोनों प्लस माइनस साथ में चलते कोई भी चीज़ के। और ये हमेशा नियम है, कोई भी चीज़ अगर उसकी एक्शन है तो रिएक्शन होता ही है, तो सेम चीज़ आपके साथ भी होती होगी। और हृदय रेखा काफ़ी अच्छी है, कोई टेंस की बात नहीं है। हाँ, थोड़ी सी जो रेखा है नीचे जा रही है, ये कभी ना कभी आप अपने मित्रों को या सगे संबंधियों को हेल्प करेंगे और वो पैसा वापस आएगा नहीं। अब चलते हैं इनके माइंड लाइन पर। माइंड लाइन भी देखे तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर सीधी चल रही है और यहाँ पर आकर रुक गई। गुरु पर्वत से शुरू हुई माइंड लाइन तो आप महत्वाकांक्षी व्यक्ति हो ही और महत्वाकांक्षा पूरी करके भी छोड़ोगे आप जीवन में, ये भी एक खासियत होती है। दूसरी थोड़ी सी छोटी है माइंड लाइन, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा दबाव आने पर आप विस्फोटक बन जाते होंगे। ये माइनस पॉइंट छोड़कर बाकी माइंड लाइन में केवल एक जगह पर उभार दिख रहा है, उस पीरियड में थोड़ा सा टेंस आपके जीवन में आया होगा। ये पीरियड होगा लगभग बत्तीस से लेके अड़तीस तक का। ये पीरियड आपके टेंस वाला, क्योंकि जब भी कोई माइंड लाइन सीधी चल रही और थोड़ा सा भी उभार आया तो उस पीरियड में चाहे वो ऊपर से उभार हो या नीचे से हो, व्यक्ति को टेंस जीवन में आता है और ये टेंस वाला पीरियड जाता है। पर उसके बाद आपकी माइंड लाइन अच्छी खासी सीधी होकर सीधी चल रही है, तो कोई ज़्यादा टेंस लेने की ज़रूरत नहीं। और ये उभार भी कोई बहुत बड़ा उभार नहीं है। अब चलते इनकी जीवन रेखा पर। जीवन रेखा पर देखें तो यहाँ पर एक पूरा गैप जैसा बन रहा है, ये स्ट्रगल दिखाता है और साथ में एक ट्रायंगल भी बन रहा है, तो ये डिग्री की ओर भी इशारा करता है, कोई ना कोई आपको डिग्री भी मिली होगी। पर ये जो जीवन होगा आपका लगभग 10-12 साल से लेके 25 साल तक का पीरियड काफ़ी स्ट्रगल वाला रहा होगा, क्योंकि जब माया जीवन रेखा इस तरह से धुंधली होती है वो पीरियड काफ़ी स्ट्रगल वाला व्यक्ति के जीवन में होता है, काफ़ी स्ट्रगल करता है। और उसके बाद देखिए सीधी होकर चल रही है और पूरी घुमाव ले रही है। जब घुमाव लेती है तो शुक्र के गुण भी बढ़ जाते हैं और पारिवारिक व्यक्ति बनता है, परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से टच में रहने की कोशिश करता है और टच में रहता है, ये एक और खासियत रहती है। और यहाँ पर देखें तो एक और आपको अंदर की बात बोलूँ, जैसे इनको राहु रेखाएँ काट रही है तो ये मंगल क्षेत्र से निकली तो इसकी डेंसिटी कम हो जाती है। दूसरा, यूरोपियन कंट्री में जो व्यक्ति रहता है उसको राहु रेखाएँ थोड़ी सी कम डिस्टर्ब करती है, अब आप पूछोगे उसका कारण क्या? तो उसका कारण ये रहता है कि वहाँ पर मिट्टी उड़ती नहीं है। राहु मीन्स मिट्टी वाला क्षेत्र, जिनके हाथ में ज़्यादा राहु रेखाएँ हो और अगर वो यहाँ पर रहते भारत में या दुबई में या कहीं पर जहाँ मिट्टी ज़्यादा होती है, वहाँ पर रहे तो उसको ज़्यादा असर होगा। तो मैं बहुत अमीर लोग आते और उनके राहु रेखा आई तो उनको मैं सीधा बोल देता हूँ आप यूरोप या अमेरिका चले जाइए, तो आपको काफ़ी आपकी रक्षा हो जाएगी। ये छः महीने आप निकल जाइए, क्योंकि उनके स्टैक बहुत बड़े रहते हैं, उनको सलाह दी हुई उनको काम भी आती है और वो निकल भी जाते हैं। तो ये भी एक एडवांटेज है। दूसरा, अभी इनकी उम्र देखे राहु रेखा की, बहुत सारी राहु रेखाएँ है, इनको समय समय पर डिस्टर्ब करती रहेगी। जैसे उम्र एक पच्चीस के आसपास, एक तैंतीस के आसपास, एक अड़तीस के आसपास, एक छियालीस के आसपास, एक फोर्टी नाइन के आसपास, एक अट्ठावन के आसपास, छोटी मोटी रेखाओं को मैंने गिना नहीं है, एक इकसठ के आसपास और एक पैंसठ के आसपास। इतनी राहु रेखाएँ इनको जीवन में कोई ना कोई बाधाएँ लाएगी। और इसका इलाज है, अब ये जिस कंट्री में रहते हैं वहाँ स्ट्रीट डॉग तो इनको मिलेंगे नहीं, तो हो सके अगर पाल सको तो आप एक घर में कुत्ता पाल लीजिए, और ना हो तो कहीं ना कहीं मछली का तालाब आपको मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप मछलियों को खाना खिलाइए, तो ये आपको काफ़ी रिलैक्स देगा। और दिल से आपने खिलाया, आपको खुद को खिलाना होगा तो आपकी काफ़ी इस राहु रेखाओं को मिटते आप देखोगे। और ओवरऑल देखें तो जीवन रेखा काफ़ी अच्छी है और स्मूथ है। अब चलते इनकी धन रेखा पर। धन रेखा देखें तो पूरी चंद्र पर्वत से शुरू हो रही है, ये भी विदेश से लाभ दिखा रही है। और यहाँ आकर देखिए ये थोड़ी सी हल्की हो गई और यहाँ से 36 के आसपास एक बदलाव आया और ये रेखा पूरी गुरु पर्वत की ओर जा रही है। अब इसी रेखा पर देखिए एक कट लगभग 24-25 के आसपास आया, एक कट 27 के आसपास, 26-27 के आसपास, एक 32-33 के आसपास, और यहाँ पर धुंधली हो गई। और इसके बाद एक रेखा यहाँ से निकली और सीधी जा रही और यहाँ पर एक कट दिख रहा है। अब बहुत बार ये जो कट आता है, अगर ये हृदय रेखा से निकलकर कट आता है तो व्यक्ति कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट करता है, और अगर हृदय रेखा से नहीं निकला तो ये नुकसान देता है या कोई रुकावट आती है। जॉब करने वाले को रुकावट आती है, जॉब चली जाती है या जॉब में बाधाएं आती है, कोई ना कोई इस तरह की चीज़ें होती है। तो ये 38 के आसपास ये चीज़ रही और उसके बाद सीधी चल रही है रेखा।
और यहाँ से सीधी चलकर ऐसे जा रही। तो इनको जीवन में अगर देखें तो धन तो जमा करेंगे, पर बीच बीच में रुकावटें जरूर इनको बाधाएं आती रहेगी और इनको इलाज उपाय करना पड़ेगा तो इनको काफ़ी रिलैक्स होगा। पर इनके वाइफ का भी पाम साथ में आया, वाइफ के पाम में बहुत अच्छे साइन है जो इनकी रक्षा करेंगे, तो ज़्यादा टेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।